Suramere majjapammadatthana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Suramere majjapammadatthana veramaṇī sikkhāpadaṃ.
डॉक्टर Ambedkar आपको पाली सिखाएंगे। दरअसल बाबा साहब बहुत पहले से जानते थे कि पाली हर एक भारतीय को और मूल निवासी को सीखनी चाहिए, तो वे इसका इंतजाम भी करके गए हैं। आप अपना लैपटॉप उठाइए, उसमें sixteenth volume doctor B R Ambedkar type कीजिए गूगल में जाके, तो वहाँ आपको इस तरह के बहुत सारे पीडीएफ दिखाई देंगे। पीडीएफ मतलब पोर्टेबल डॉक्यूमेंट। पूरी की पूरी एक किताब एक पोर्टेबल डॉक्यूमेंट यानी एक फाइल में होगी, PDF file, portable document file. जब आप उसे खोलेंगे तो आपको लिखा दिखाई देगा सिक्सटीन्थ वॉल्यूम और बाबा साहब Ambedkar का एक फ़ोटो दिखाई देगा। आप जब आगे बढ़ेंगे तो आगे बढ़ने पर आपको उस किताब के बारे में जानकारी होगी, इस किताब में क्या है क्या नहीं है, उसके पेजेस यहाँ आएंगे। एक प्रीफेस टाइप का आएगा जो किताब के शुरू में लिखी होती है वो आएगा। धीरे-धीरे आप किताब को खोलेंगे, आगे बढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि उस पाली किताब में बाबा साहब के हाथ से लिखा हुआ लेटर भी है, यानी बाबा साहब की हैंड राइटिंग भी है। और उससे जब आगे बढ़ेंगे तो आपको दिखाई देगा कि वहाँ चार हिस्से में बाबा साहब ने ये किताब आपके लिए दी है, बुक वन, टू, थ्री और फोर। छः सौ, सात सौ पेज की करीब में ये किताब है। यहाँ जब आप पहला बुक खोलेंगे तो वहाँ आपको दिखाई देगा Pali English dictionary. Pali English dictionary जब आप खोलेंगे तो उसमें दिखाई देगा कि this part has been reproduced from the manuscript copies received from the custody of Administrator General of Maharashtra State. In this manuscript, which is prepared by Doctor Ambedkar himself, the author seems to have treated the subject fully and concluded it by the supplement with addenda. आगे जब आप बढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि पाली की इंग्लिश डिक्शनरी स्टार्ट हो जाती है, आरंभ हो जाती है, शुरू हो जाती है। ये ए बी सी डी करके स्टार्ट हुई है, जैसा बाबा साहब ने इसको बनाया है।
ए से जितने शब्द आते हैं, ए से मतलब ए से, ए, आ, ई, और ये लगातार चलते रहेंगे, आप देखते रहेंगे। आप इसको खरीद लीजिए या इसको डाउनलोड कर लीजिए या इसको प्रिंट कर लीजिए। तो आप सारे जितने भी शब्द हैं, पाली में शब्द को शब्द बोला जाता है, जो शब्द हैं आपको दिखाई देंगे। फिर ये बी के शब्द आ जाएंगे। बी का मतलब है भय वाले भी और ब वाले भी। आप आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ते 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 आपको C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Z तक के जितने भी शब्द हैं, जितने भी शब्द हैं वो सारे के सारे यहाँ पाली में आपको दिखाई देंगे। पाली के शब्द जो हिंदी में बनते हैं उसके अनुसार ये डिक्शनरी बनाई हुई है, शब्दकोश बनाया हुआ है। सारे जितने भी शब्द हैं आपको अगर ध्यान से देखेंगे तो आपको बड़ा ही मनोरंजन भी होगा और बड़ा ही अचंभा भी होगा, आश्चर्य भी होगा और जानकारी भी बढ़ेगी कि कितना सरल है। जो हम बोलते हैं पूरे दिन भर में, वही तो इस डिक्शनरी में लिख के गए हैं बाबा साहब। यानी पाली ही हम बोलते हैं, चाहे वो मराठी में है, चाहे वो हिंदी में है, चाहे वो मगधी लैंग्वेज है या चाहे वो आज की कोई सी भी स्टेट की लैंग्वेज है, सब पाली से बनी है। धीरे धीरे आप आगे जाएंगे तो एडेंडा आएगा। एडेंडा में आप देखेंगे कि वहाँ बाबा साहब Ambedkar ने जो राइटिंग, राइटिंग्स एंड स्पीचेस में है, वहाँ उन्होंने एडेंडा में दिया हुआ है कि शब्द कितने सारे और कैसे कैसे बनते हैं। वो ऐसे आरंभ हो रहे हैं और उसके बाद वो आगे बढ़ते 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 चलते हैं। फिर आता है बुक टू, पाली डिक्शनरी। यहाँ बाबा साहब Ambedkar ने पाली शब्द, पाली का फिर हिंदी है, मराठी है, गुजराती है और इंग्लिश में उसका मतलब है। यानी कि जो डिक्शनरी है वो पाली, हिंदी, इंग्लिश, गुजराती और मराठी में उन शब्दों का सभी का मतलब यहाँ दिया हुआ है। ये आप देखेंगे ये बहुत सारे पेजेस हैं। धीरे धीरे आप आगे बढ़ेंगे तो आपको सारे के सारे पेजेस दिखाई देंगे और ये सारी सारी डिक्शनरी आपको मिलेगी गुजराती में, मराठी में, हिंदी में, इंग्लिश में और पाली में। एक शब्द को क्या-क्या वहाँ बोलते हैं और लगभग सिमिलर होते हैं हिंदी के, गुजराती के या मराठी के, एक से ही शब्द होते हैं। अगर आप ध्यान देंगे तो आपको आश्चर्य होगा कि ये तो सारे शब्द हम दिन में कहीं ना कहीं किसी ना किसी जगह बोलते हैं। और पुरानी भाषा में तो लगभग पुरानी जो गांव हैं या पुरानी जो कहावतें हैं उनमें तो ये शब्द हमेशा ही हम अपनी बातचीत में इस्तेमाल करते रहते हैं।
ये जानकारी जब आपको मिलेगी तो आपको बड़ा ही आश्चर्य होगा कि जो भाषा हम बोल रहे हैं वो तो पाली ही है। बुक थर्ड में पाली ग्रामर आती है। पाली ग्रामर यानी पाली की व्याकरण। यहाँ बताया जाता है कि कैसे पाली के शब्द हैं, क्या शब्द हैं, कौन सी वर्णमाला है, यानी कि जो सरा हैं जिनको स्वर बोलते हैं संस्कृत भाषा में, यहाँ वो कम हो जाते हैं और जो कॉन्सोनेंट हैं व्यंजन बोलते हैं। व्यंजन पाली का शब्द है। वो सारे शब्द कितने हैं, कुछ मिला के यहाँ कम है, जैसे श या शलजम वाला श या षटकोण वाला श वो यहाँ नहीं होते। और भी बहुत सारे शब्द हैं, आप ध्यान से देखेंगे तो आपको मिलेगा। फिर हम पाली ग्रामर के सेक्शन टू में जाते हैं, जहाँ भाषा के नियम यानी रूल ऑफ चेंजेस हैं, कैसे कैसे चेंज होता है। देखेंगे वोविल जो चेंजेस हैं उसमें जो ऋषि में जो श्रेय शब्द है, क्योंकि शय तो पाली में होता नहीं, तो वो कहाँ कहाँ बदले गए हैं। जैसे घृत को घत बोलते हैं, कृत को कत बोलते हैं, जो घ है उसका गृह बना दिया, जो मत है उसका मृत बना दिया, जो इसी है उसका ऋषि बना दिया, जो इद्दी है उसका श्रद्धि बना दिया, जो चंद्रमा है यानी जो चंदीमा है उसका चंद्रमा बना दिया। तो आप देखेंगे कि आधा रे या शय वाले शब्द पाली में नहीं होते। जैसे पठवी है, पठवी का पृथ्वी कर दिया, गरु का गुरु कर दिया, पुरुष का पुरुष कर दिया, क्योंकि शय तो होता नहीं, सौंडा का शुंडा कर दिया, जो ट्रंक होता है, जो सूंड जिसको बोलते हैं, जो स्तरीय है उसको ऐश्वर्य कर दिया, और जो वैशाख पूर्णिमा आती है उसको वैशाख कर दिया, औषध को औषध कर दिया। ये सारे शब्द जो पाली के मेन थे जिनको संस्कृत करके बदला गया है। आप यहाँ आसानी से देख देख सकते हैं कि कैसे कैसे बदला है। जैसे कहीं कहीं जो कील शब्द है उसको वहाँ खील है, यानी कि जो नेल नेल है उसको खील बोलते हैं। तो ये सारे शब्द आपको बाबा साहब Ambedkar ने बहुत गहन अध्ययन के बाद में बताए हैं कि कैसे कैसे वो चेंज होते हैं, कितने चेंज किए गए हैं, कैसे कैसे संस्कारित किए गए हैं, संस्कारित करने का क्या तरीका है, क्या तरीका नहीं है। उन्होंने बहुत छोटी-छोटी बारीक बारीक बातें भी यहाँ बताई हुई हैं। आप ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चलेगा और ताज्जुब भी होगा कि बाबा साहब Ambedkar ने आपके लिए कितना गहन अध्ययन किया है, ताकि आप पाली को समझें, और पाली को समझेंगे तो आप अपनी पुरानी हिस्ट्री को समझेंगे, पुराने इतिहास को समझेंगे। और जब पुराने इतिहास को समझेंगे तो आपको अंतर पता चलेगा कि भाषा हमारी क्या थी और वो संस्कृत होके क्या बनाई गई है, क्यों संस्कृत की गई, क्या उसको संस्कृत करने की अनावश्यक रूप से आवश्यकता दिखाई गई, जबकि कहीं ऐसा जरूरत नहीं है। जैसे इसमें जो दरिद्र शब्द है उसको दरिद्र कर दिया गया, जबकि दरिद्र का मतलब होता है दृढ़ वाला, यानी जो मजबूत होता है। सब बाबा साहब ने यहाँ एक एक करके एक एक करके बताया है, और मैं इसी डिक्शनरी से सब पाली पढ़ पढ़ कर आपको वीडियो बनाकर देता हूँ।
जो वीडियो मैं पाली में बनाता हूँ वो सब यहीं से आते हैं। सेक्शन तीन में आप जाएंगे तो आपको वहाँ गिनतियाँ, प्रथम, द्वितीय, तृतीय, पठमा, फिर नीचे आपको उसके रूप बुद्धो, बुद्धा, बुद्धंग, बुद्धे, बुद्धेन, बुद्धेही, बुद्धानंग। फिर आप जाएंगे तो ग्राउंड्स मिलेगा, ह्यूमन बॉडीज़ के पार्ट हैं। उसके बाद में बाबा साहब ने बड़ी मेहनत की है, जो डेली यूज में शब्द आते हैं, शब्द आते हैं, जैसे जात का मतलब रिलेशनशिप, जो रिलेशन में जितने शब्द आते हैं, माता पिता मात को, या जो शब्द डेली इस्तेमाल में हमारे साग सब्जी के आते हैं, खाने के आते हैं, या जो तेल के व्यंजन के आते हैं, वेजिटेबल्स के आते हैं, वो सारे शब्द उन्होंने इकट्ठे करके यहाँ आपको दिए हुए हैं। आप अगर देखेंगे तो उसमें घर के पार्ट के, हाउस के, थिंग के, घर के बर्तन, घर के सामान, ये जो रोज़मर्रा की जो चीज़ें होती हैं उन सब का बाबा साहब ने अलग से एक टेबल बनाई हुई है कि आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। सिर्फ आप पढ़ेंगे तो आपको दो चार हज़ार शब्द तो ऐसे ही याद हो जाएंगे। जानवरों के नाम क्या हैं, रंगों के नाम क्या हैं, वर्ड के चिड़िया के नाम क्या हैं, मसालों के नाम क्या हैं, जेम्स और मिनरल के नाम क्या हैं, कपड़े पहनते हैं उसके नाम क्या हैं, घर के सामान के नाम क्या हैं, रोज़गार के नाम क्या हैं, पृथ्वी यानी पृथ्वी पे जो सामान है उसके नाम क्या हैं, जो पानी की बॉडीज होती हैं, वाटरवेज होते हैं, उनको क्या बोलते हैं, क्या नहीं बोलते हैं। यानी ये डेली में जो हम रोज़मर्रा में जो हज़ारों शब्द इस्तेमाल करते हैं उनकी बाबा साहब ने यहाँ टेबल्स बनाई हुई हैं और टेबल्स बना के बहुत आसान काम कर दिया है। आप इस टेबल्स को अपने रूप में पढ़ा सकते हैं, यहाँ से प्रिंट करके बच्चों को सिखा सकते हैं, देख सकते हैं। यहाँ तक कि गवर्नमेंट में भी जो काम आने वाले शब्द हैं वो भी यहाँ दिए हुए हैं और जुडिशरी के अंदर भी जो दिए हुए हैं, जुडिशरी में कैसे कैसे शब्द कौन कौन से आते हैं। इस तरह बाबा साहब ने सारे के सारे शब्द यहाँ रोज़मर्रा के इकट्ठे करके दिए हैं और ये बहुत ही बड़ा काम उन्होंने करके दिया है आपके लिए, ताकि आप पाली सीखें, क्योंकि बाबा साहब चाहते हैं कि आपको पाली ज़रूर आनी चाहिए। और पाली बहुत सरल भाषा है। पाली सिखाने का उनका उद्देश्य इसलिए रहा है क्योंकि आप पाली सीखेंगे तो अपने पुराने इतिहास को जान जाएंगे, पुराने इतिहास को जान जाएंगे तो फिर आपका काम आसान हो जाएगा। जब आप जाएंगे तो यहाँ छोटे छोटे सेंटेंस और वाक्य भी उन्होंने सिखाए हैं, कैसे वाक्य बनते हैं, उसके आधार पे आप आगे भी जो सेंटेंसेस हैं, वाक्य हैं, वो बना सकते हैं। ये सारा काम बाबा साहब ने यहाँ बहुत बढ़िया तरीके से किया हुआ है। आप सोलहवां वॉल्यूम ले आइए, सोलहवां वॉल्यूम लाकर अपने पास रखिए चौबीस घंटे, आपको छः महीने के अंदर ही बहुत अच्छी पाली आ जाएगी, ऐसा मेरा दावा है। क्योंकि किताब आपके पास रहेगी चौबीस घंटे तो आप कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ उसमें देखते ही रहेंगे, क्या शब्द का मीनिंग है क्या नहीं है, और फिर आप धीरे धीरे बोलना भी सीख जाएंगे, क्योंकि बोलना आप जानते हैं, क्योंकि पाली ही आप बोलते हैं। दरअसल सिर्फ आपको एक स्पेसिफिक रूप से, एक ख़ास रूप से एक पता होना चाहिए कि ये शब्द पाली में ऐसा है और संस्कृत रूप में ऐसा है। ज़्यादा देर इसमें लगेगी नहीं, क्योंकि आप पहले से ही पाली बोलते आ रहे हैं। आपकी जो मदर टंग है, मदर भाषा है, मातृ लैंग्वेज है, मातु लैंग्वेज है, मातु भाषा है, वो पाली ही है, पुरानी है, बुद्ध के समय की है। इसलिए आप बहुत आराम से इसको सीख सकते हैं। जब आप आगे जाएंगे तो देखेंगे कि बाबा साहब Ambedkar ने आपके लिए डिक्शनरी में सारे वर्ड्स में कैसे कैसे शब्द हैं वो सब शब्द उन्होंने बना के यहाँ दिए हैं। यहाँ तक कि संबोधन के शब्द भी यहाँ दिए हुए हैं और जो जनरल कन्वर्सेशन होती है, जो साधारण बातचीत होती है, उसके सेंटेंस भी यहाँ बहुत सारे बाबा साहब ने आपको दिए हुए हैं, जिनको आप लगातार लगातार उससे फ़ोटो खींचकर या उसको छपवा कर लोगों तक बांट सकते हैं, या इस सोलहवें वॉल्यूम की दसियों छोटी-छोटी किताब बनाकर भी बेच सकते हैं, या चाहें तो इसमें से हज़ारों वीडियो बना सकते हैं, लोगों को पाली की वीडियो सिखा सकते हैं या ऑडियो बना सकते हैं, या छोटे-छोटे बच्चों की क्लास में पाली की इस बुक से आप उनको पाली भी सिखा सकते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट किताब है। दरअसल इसको लोगों ने देखा नहीं है क्योंकि सोचा होगा कि बाबा साहब पाली का अगर कोई वॉल्यूम दे के गए हैं तो शायद उन्होंने पाली जब सीखी होगी तो अपने हिसाब से सीखी होगी, मगर यहाँ जो वो बता के गए हैं वो इसलिए बता के गए हैं क्योंकि पाली हर एक उस व्यक्ति को जो बाबा साहब का अनुयायी है, जो बाबा साहब का फॉलोवर है, जो बुद्ध की बात को समझना चाहता है, पाली सीखना निहायत ही ज़रूरी है, कंपलसरी है, उसको पाली सीखनी ही होगी। अगर वो पाली नहीं सीखेगा तो आगे नहीं पढ़ पाएगा। बुक नंबर पाँच में जब आप जाएंगे तो वहाँ बौद्ध की जो पूजा पाठ है जो बाबा साहब Ambedkar ने दी है, ये श्रीलंका से मंगाई थी और उसको यहाँ उन्होंने दिया हुआ है, जिसमें जो त्रिरत्न है, जो स्वर्णरत्न है और जो पंचशीलानी है, वो सारे के सारे यहाँ दिए हुए हैं। वो जो यूजुअली आप जिसका इस्तेमाल करते हैं वही है। और लास्ट में आप जाके दे देखेंगे कैसे कैसे वो काम करते हैं और कैसे कैसे उन्होंने वो सारी चीज़ें बताई हैं। इस प्रकार पाली बहुत ज़रूरी है। पाली की जो पद्धति है उसको जानना बहुत ज़रूरी है। पाली क्या कहती है, आप क्या समझते हैं, क्या नहीं समझते हैं, क्या समझाते हैं, क्या नहीं समझाते हैं। बाबा साहब का ये स्पष्ट आदेश है कि आपको सोलहवां वॉल्यूम हर हालत में पढ़ना चाहिए, आपको सोलहवां वॉल्यूम हर हालत में करना चाहिए। आखिर में एक जाप है, उसके बाद में जो राइटिंग और स्पीचेस की अलग अलग बुक हैं वो है, फिर बाबा साहब का बैक पेज है। इसके साथ ही ये किताब ख़त्म हो जाती है। आप इस किताब को परचेज कर सकते हैं।
TeamTwentTwo पर सभी वीडियो बुक कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने पोर्टल पर, अपने यूट्यूब पर, अपने फेसबुक पर या किसी भी जो भी ऐप है उस पर आप यहाँ से डाउनलोड कर कर TeamTwentTwo से या फेसबुक से या मेरे पेज से कहीं से भी कोई भी वीडियो ले सकते हैं, उसको डाउनलोड कर सकते हैं, उसमें अपने नाम का कुछ भी ऐड कर सकते हैं या अपनी कमेंट्री कर सकते हैं। उस वीडियो का कोई भी पार्ट आप ले सकते हैं, उसका प्रिंट मटेरियल भी बना सकते हैं, उसको किसी भी भाषा में आप बदल सकते हैं, उसका ऑडियो चेंज कर सकते हैं, उसका वीडियो ले सकते हैं। आप जैसे भी चाहें TeamTwentTwo की किसी भी वीडियो का या सारी वीडियो का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये हमेशा कॉपीराइट फ्री थी और हमेशा कॉपीराइट फ्री रहेंगी। हमारा सिर्फ इतना काम होता है कि महापुरुषों की जो बातें हैं उन बातों को हम सरल भाषा में, आम भाषा में आप तक पहुंचा देते हैं। अब आगे आपका काम है कि आप अपनी भाषा में बदल के या ऐसा का ऐसा शेयर करके या इसको आगे भेजकर या इसका लिंक भेजकर या इसमें से कोई भाषा बदलकर या इसको प्रिंट कर कर या इसको लोड कर कर या डाउनलोड कर कर या इसको टीवी में बच्चों को दिखाकर या किसी को गिफ्ट कर कर, जैसे भी चाहें वैसे इसको आगे पहुंचाएं। धम्म की सेवा सबसे बड़ी सेवा है, क्योंकि धम्म दान, धम्म को देना सभी देने में, यानी जितना भी हम किसी को देते हैं, दान देते हैं, उनमें सबसे बड़ा माना जाता है। अगर आपको लगता है किसी वीडियो में कोई परेशानी है तो आप हमें लिख के भेज दीजिए, हम दूसरा वीडियो बनाकर आपको भेज देंगे। आप धम्म की सेवा में सहायक बने, धम्म आपको खूब लाभ लाभ देगा, धम्म आपको लाभ देगा, आप धम्म को लाभ देंगे। ये दोनों इंटरचेंज है, यही धम्म की प्राकृतिक नियम है। धन्यवाद।
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.